नमस्कार दोस्तों, 27 अक्टूबर को दीपावली का पर्व मनाया जाएगा, लेकिन दो दिन पहले धन त्रयोदशी यानी कि धनतेरस का त्योहार मनाया जाता है। आपको बता दें कि इस दिन भगवान कुबेर के साथ देवी लक्ष्मी की पूजा की जाती है। हिंदू पौराणिक कथाओं के मुताबिक इस दिन भगवान धन्वंतरी का जन्म हुआ था, जिस वजह से इसे धनतेरस के पर्व के रूप में मनाया जाता है। धनतेरस पर समृद्धि और कल्याण प्रदान करने के लिए पूजा की जाती है। तो चलिए अब बताते हैं कि धनतेरस का शुभ मुहूर्त। इस दिन का शुभ मुहूर्त शाम सात बजकर आठ मिनट से आठ बजकर सत्रह मिनट तक रहेगा और इसकी पूजा अवधि एक घंटे नौ मिनट तक रहेगी। अब हमारे एस्ट्रोलॉजर राजेंद्र बिट्टू जी से जानते हैं कि धनतेरस पर पूजा करने की सटीक विधि।
नमस्कार, आप सभी को हम आज बताएंगे धनतेरस पे कौन सी पूजा और कैसे की जाए। कुबेर महाराज उस दिन हम सब पर धन की वर्षा करें, हमारी यही मनोकामना है। धनतेरस के दिन आपने एक कुबेर जी की मूर्ति लेके आनी है और उसी ही दिन लक्ष्मी जी और गणेश जी की स्टैंडिंग ना हो, बैठे हो, उनकी मिट्टी की मूर्ति लेके आनी है आपने, जिसको सेक ना लगा हो, हीट ना हो, प्योर मिट्टी की, कच्ची मिट्टी की। उसी दिन ही आप खरीदें, उसको किसी थाल में रखकर, किसी प्लेट में रखकर, उनको शुद्ध कर कर कुबेर जी को और गणेश सरस्वती जी, उस गणेश कुबेर जी और लक्ष्मी जी और गणेश जी को भी फूलों की माला पहनाकर थोड़ा सा शहद है, शुद्ध शहद हो और अंगूर, कुबेर जी को, गणेश जी को और लक्ष्मी जी को अंगूर के साथ शहद का भोग लगाएं। उनके सामने चौमुखिया दीवा मिट्टी का हो और सरसों का तेल डाल के उसके उनके आगे जो दिया जगाएं आप। उनके सामने बैठकर जैसे भी आप अपने घर में अपनी व्यवस्था के साथ कर सकते हो, कुबेर जी का, लक्ष्मी जी का जो भी आप मंत्र कर सकते हैं उसका उच्चारण करें, जितना लंबा कर सकते हैं आप करें। कुबेर जी धन की वर्षा करेंगे आप पर पार कर। हो सके जहाँ पर जी आप पूजा करेंगे उस स्थान पर वाइट रंग की कोई बेडशीट हो, भाई बिछी हो, वाइट रंग का कुछ भी हो, उसको जो भी आपकी प्लेट हो ज़मीन पर मत रखना, किसी लकड़ के फट्टे पर या किसी ऐसी चीज़ पर रखना जो ज़मीन हाइट पे हो, ज़मीन से थोड़ा ऊपर हो। जब आप चुमुखिया दीवा को जला लेंगे, उसके बाद मौन समाधि में जो भी आप मंत्र करेंगे उस मंत्र का फल आपको मिलेगा। एक बात याद रखना, जो लक्ष्मी जी और गणेश जी की मूर्ति है वह शुद्ध मिट्टी की हो, उसको भट्ठी में पक्का ना किया, सकाया ना गया हो, ना ही वो पक्की मिट्टी की हो, कच्ची मिट्टी की हो। और कुबेर जी की मूर्ति आजकल ब्रास में मिलती हैं, वो लेके आना अपने। जे आप काम करना धनतेरस के दिन, माँ लक्ष्मी और कुबेर महाराज जी आपके घर परिवार पे, आपके कारोबार पे बहुत कृपा करेंगे, आपको खुशियाँ मिलेगी। जय माता दी।
अब हम आपको राशि अनुसार कुछ ऐसे उपाय बताते हैं जो आपको ज़्यादा से ज़्यादा लाभ कराएंगे।
वृष और तुला राशि है, वो इस दिन धनतेरस के दिन कपड़ों की, रंग बिरंगे कपड़े हो, उनकी शॉपिंग कर सकते हैं। घर में सजावट के सामान की शॉपिंग कर सकते हैं। जिनकी राशि बृहस्पति की हो, धनु और मीन, वो सोने की या पीतल के बर्तनों की शॉपिंग कर सकते हैं। जो सोना खरीद सकते हैं वो सोना खरीदे, पीतल का बर्तन तो हर एक कोई खरीदे उस दिन। पीतल के बर्तन जब पीतल के कोई डेकोरेशन के पीस ला सकते हैं। जिनकी मंगल की राशि है मेष और वृश्चिक, वो अपने घर में मंगल के संबंधित चीज़ें लेकर आए, जैसे कोई लाल रंग का शोपीस भी ले सकते हैं, कोई रेड कलर का, कोई और चीज़ें ला सकते हैं, मंगल के संबंधित काम हो, जिसमें मंगल की डेकोरेशन, मंगल की चीज़ें हो, वो लेके आए। जिनकी कर्क राशि है वो चांदी खरीद कर लाए उस दिन। जिनकी सिंह राशि है वो तांबे के बर्तन लेकर आए। तो हो सके जिनका मकान का फेस वेस्ट फेस है, वो तांबे का सूरज लाकर उस दिन नॉर्थ वाली फेस पे लगा दे, वो भी आपको बहुत फल देगा। जिनकी राशि कन्या और मिथुन है, वो अपनी बहू बेटियों के लिए, बहनों के लिए कुछ ना कुछ गिफ्ट खरीद के लाएं, बहुत फल मिलेगा। जिनके माताजी हैं, पिताजी हैं, राशि कोई भी हो, वो अपने पिताजी के लिए और माताजी के लिए, अपने बड़े बुजुर्गों के लिए, जैसे वो खाते हैं, पीते हैं, जो पहनते हैं, उनके लिए जो भी मर्जी लें, उनका जो मिले उनको देने के बाद जो आपको आशीर्वाद मिलेगा वो सभी पासे काम करेगा।
तो आपको अगर हमारी ये जानकारी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और शेयर करें। साथ ही इसी तरह की और भी जानकारियां प्राप्त करने के लिए हमारे चैनल kundli tv से जुड़े रहें। हैप्पी दिवाली।